हाय व्यूवर्स, मैं हूं सुनील पालीवाल और आज हम डिस्कस करने वाले हैं डिफरेंट टाइप्स के फ़िल्टर के बारे में जो कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज़ होते हैं for the filtration of different different type के लिक्विड और गैसेस के लिए, जिनका कि पर्पस होता है रिमूवल ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म। आगे जाने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सेम वीडियो को आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी देख सकते हैं, जिसकी डिटेल भी डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में लिक्विड और गैसेस को स्टरलाइज करने के लिए दो टाइप के फ़िल्टर का यूज़ किया जाता है। एक टाइप होता है Hydrophilic फ़िल्टर और दूसरा टाइप होता है hydrophobic फ़िल्टर। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप फ़िल्टर के टाइप के बारे में कभी भी अपनी लाइफ में कभी भी नहीं भूलेंगे। Hydrophilic फ़िल्टर, अब इस फ़िल्टर को समझने के लिए मैं अपना हिंदी वाला तरीका यूज़ करता हूँ। मुझे जब भी क्या होता है, कोई चीज़ पढ़कर समझ में नहीं आती है तो मैं उसमें अपना हिंदी मीडियम वाली युक्ति को लगाता हूँ। अब इसमें हम क्या करेंगे, ये जो वर्ड है Hydrophilic, इस शब्द को हम इसका संधि विच्छेद कर देंगे या इंग्लिश में अगर बोले तो इस वर्ड को हम ब्रेक कर देंगे। अब जैसा कि आप स्लाइड में देख पा रहे हो, इसमें हमने क्या किया हुआ है, Hydrophilic को हाइड्रो और फिलिक वर्ड में ब्रेक कर दिया हुआ है। अब यहाँ पे हाइड्रो का मतलब क्या होता है, हाइड्रो का मतलब होता है पानी, और फिलिक का मतलब क्या होता है, फिलिक का मतलब होता है फील करना या लव करना या पसंद करना। तब Hydrophilic वो फिल्टर होता है जो कि पानी को लव करता है या पसंद करता है। अब बात करेंगे Hydrophilic फ़िल्टर के यूसेस के बारे में। जैसा कि पिछला स्लाइड देख के हमको मालूम हो गया है कि Hydrophilic जो filters होते हैं वो वाटर को लव करते हैं या लाइक करते हैं या उनको पसंद करते हैं। इसलिए क्या होता है, इन फिल्टर का यूसेज जो होता है वाटर या वाटर बेस्ड सोल्यूशन को फिल्टर करने के लिए किया जाता है। वाटर के अलावा भी इन फिल्टर को ऑयल बेस्ड प्रोडक्ट जो होते हैं उनके लिए भी इनका यूज़ किया जाता है। मेनली ये जो फिल्टर है ये एक्वास या नॉन एक्वास, जो एक्वास यानी वाटर बेस्ड और नॉन एक्वास यानी ऑयल बेस्ड, उन उन प्रोडक्ट को या उन सॉल्यूशन को फिल्टर करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो इन filters को हम प्रोडक्ट filtration के लिए, डब्ल्यू एफ I filtration के लिए या डिसइनफेक्टेंट filtration के लिए हम लोग यूज़ करते हैं।
अब बात करते हैं Hydrophobic फिल्टर के बारे में। तो जैसा कि हमने Hydrophilic के केस में किया था, सेम ये hydrophobic जो वर्ड है इसका भी हम संधि विच्छेद करेंगे या वर्ड को हम ब्रेक करेंगे। तो इसमें वर्ड कौन सा है, हाइड्रो प्लस फोबिक। अब यहाँ पे हाइड्रो का मतलब तो सेम पानी ही होता है और फोबिक का मतलब होता है फोबिया, इंग्लिश में इसे फोबिया कहते हैं और फोबिया का मतलब हिंदी में होता है डर। यानी hydrophobic जो फिल्टर होते हैं वो पानी से डरते हैं या पानी को पसंद नहीं करते, तो इसलिए इन फिल्टर का नेचर क्या होता है, ये पानी को पास करने नहीं देते, इसलिए हम इन्हें hydrophobic फिल्टर कहते हैं। अब बात करते हैं hydrophobic फिल्टर के यूसेस के बारे में। अब जैसा कि हमने पिछले स्लाइड में देखा है, hydrophobic फिल्टर जो होते हैं वो पानी से डरते हैं या पानी से नफरत करते हैं या पानी को पसंद नहीं करते, वाटर को पसंद नहीं करते। इसलिए इन फिल्टर का यूसेज जो होता है गैसेस को फिल्टर करने के लिए किया जाता है। स्टेराइल प्रोडक्ट का जब manufacturing होता है तो गैसेस जो होती है वो प्रोडक्ट के डायरेक्ट कांटेक्ट में आती है, इसीलिए इनका filtration किया जाना बहुत ही महत्वपूर्ण या आवश्यक होता है। क्योंकि इससे क्या होता है कि जो गैसेस में मौजूद जो सभी प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको filtration के प्रोसेस के द्वारा उनको माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रिमूव किया जाता है। गैसेस जैसे कि compress air, nitrogen, carbon dioxide या अन्य जो भी कोई गैसेस जिनका हमको स्टरलाइजेशन करना ज़रूरी होता है उनका स्टरलाइजेशन हम इसी फिल्टर के द्वारा करते हैं। ये जो hydrophobic filters होते हैं ये बहुत से महत्वपूर्ण इक्विपमेंट जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज़ होते हैं उनकी यूटिलिटी लाइंस में इंस्टॉल होते हैं। अब जैसे कि एग्जांपल की हम बात करें तो manufacturing vessel, vial washing machine, filling machine या अन्य प्रकार के इक्विपमेंट में इन Filters का यूसेज किया जाता है। अब जैसे manufacturing वेसल की अगर हम बात करते हैं तो manufacturing वेसल के वेसल में manufacturing प्रोसेस के दौरान नाइट्रोजन गैसेस को या कार्बन डाइऑक्साइड गैसेस को डिपेंड ऑन प्रोडक्ट स्पार्जिंग किया जाता है, यानी कि उस प्रोडक्ट को पर्जिंग किया जाता हुआ है प्रोडक्ट सॉल्यूशन के अंदर, तो इसके लिए उसका फिल्टर करना ज़रूरी होता है। वायल वॉशिंग मशीन में कंप्रेस एयर का यूज़ किया जाता है, जो कि जो हमारा प्रोडक्ट या कंटेनर जो होता है जिसमें कि हमारा प्रोडक्ट फिल होगा, जैसे कि वायल या एम्प्यूल, तो इनको वॉशिंग होने के बाद में इनको कंप्रेस एयर के द्वारा उस कंटेनर्स को ड्राई किया जाता है। अब फिलिंग मशीन की बात करें तो फिलिंग मशीन में जो हमारा स्टरलाइज कंटेनर या डीपायरोजनेटेड जो कंटेनर होता है उसका नाइट्रोजन का प्री एंड पोस्ट पर्जिंग होता है, तो यानी प्री और पोस्ट पर्जिंग के लिए भी वहाँ पर भी इसी hydrophobic फिल्टर का पर्जिंग या गैसिंग के लिए यूज़ किया जाता है। डियर व्यूअर, अगर आपका कोई क्वेश्चन है या कोई सजेशन है तो please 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 comment section में लिखें। आपके लिए जो मैं अगला वीडियो बनाने वाला हूँ वो होने वाला है स्टरलाइजिंग ग्रेड जो फिल्टर होता है उसका इंटीग्रिटी टेस्टिंग की कौन सी मेथड होती है और उस पर्टिकुलर फिल्टर के लिए वही मेथड हम लोग क्यों यूज़ करते हैं उसके रीज़न के बारे में हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। So please stay connected, learn together and grow together. Thank you so much.